आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। इस वाले वीडियो का टॉपिक है Rigveda Ke Rishi. तो इसमें मैं जो उनके मुख्य ऋषि हैं उनके बारे में कुछ चर्चा करूँगा। तो इसमें जो इनका ऋग्वेद में जो दूसरा जो चैप्टर है, यानी सेकंड बुक या उसको मंडल भी कहते हैं, दूसरा मंडल, इसके ऋषि हैं गृत्समद ऋषि। तो इसलिए इसको गृत्समद मंडल भी कहा जा सकता है। इसमें 43 यानी 43 सूक्त हैं। गृत्स का मतलब होता है प्राण और मद का मतलब होता है अपान। तो इसलिए गृत्समद का मतलब हो गया प्राण और अपान जो वायु है उसके बीच में जो कोऑर्डिनेशन है, साम्यावस्था वाली स्थिति जो आ रही है, उसके लिए जो है इनका नाम गृत्समद है। ये जो थे गृत्समद ऋषि जो थे, ये इंद्र देवता और अग्नि देवता की Sadhana करते थे। इसके बाद जो तीसरा चैप्टर है, तीसरा मंडल ऋग्वेद का, इसका नाम है विश्वामित्र मंडल और ये विश्वामित्र ऋषि के नाम पे है। इसमें 62 सूक्त हैं और इसमें गायत्री मंत्र दिया हुआ है। और ये जो है, चूँकि इन्होंने विश्वामित्र ऋषि ने सबसे पहले इसको देखा था, इसलिए उनको गायत्री मंत्र का सबसे पहला जो है उनको आचार्य कहा जाता है। गायत्री मंत्र जो है, इसमें क्या होता है, ये मंत्र जो होता है, जितने भी वैदिक मंत्र हैं उन सबका बीज मंत्र होता है, इसलिए माँ गायत्री को वेद माता भी कहते हैं। भगवान राम जो थे ये विश्वामित्र ऋषि के शिष्य थे। अब चौथा जो मंडल है ऋग्वेद का, उसको वामदेव मंडल कहते हैं। वो वामदेव ऋषि के नाम पे है। इसमें 58 सूक्त हैं और इसमें एक सौरी ऋचा है, जो कि ये मंत्र जो है सूर्य देवता का के बारे में है और ये इन्होंने वामदेव ऋषि ने उसको बताया था। इसी तरह से जो पांचवा मंडल है ऋग्वेद का, उसको अत्रि अत्रेय मंडल कहते हैं। वो अत्रि ऋषि के नाम पे है। इसमें 87 सूक्त हैं, 87 सूक्त। अत्रि जो ऋषि जो थे, इनकी पत्नी का नाम था अनुसुईया और ये दोनों जो है चित्रकूट जो उत्तर प्रदेश में है वहाँ पे रहते थे। जो माता अनुसुईया हैं, उन्होंने कठिन जो भी उनमें इतनी शक्ति थी कि उन्होंने जो गंगा नदी, माँ गंगा, उनका एक पार्ट जो है चित्रकूट में उसको अपनी ताकत से, तपस्या से उसको प्रवाहित करा दिया था। ये जो गंगा जो वहाँ का हिस्सा है जो चित्रकूट में बह रहा है, उसको मंदाकिनी कहते हैं।
इनके अत्रि ऋषि के जो बच्चे थे, संतानें थी, उनमें एक है जो जिनको चंद्रमा कहते हैं, मून। ये जो है ब्रह्मा जी का रूप है। गुरु दत्तात्रेय ये विष्णु जी का रूप है। दुर्वासा ऋषि ये जो है शिव जी का रूप है। और अत्रि ऋषि जो थे, इनको अश्विनी कुमार जो देवता हैं, इन्होंने इनको वृद्धावस्था में भी जवानी प्राप्त करा दी थी, पूर्ण यौवन उनको प्राप्त करा दिया था। और जो है इसके बाद जो छठी छठा मंडल है ऋग्वेद का, उसको भारद्वाज मंडल कहते हैं। वो भारद्वाज ऋषि के की वजह से उनका नाम है इस मंडल का। भारद्वाज ऋषि जो थे, ये बृहस्पति जो देवता थे उनके पिता थे। भारद्वाज ऋषि जो थे वो आयुर्वेद, अग्नि विद्या और साम गान इनके जो थे वो विशेषज्ञ थे। उनका जो द्वारा दिया हुआ अग्नि जी का एक सूक्त है ऋग्वेद में छठे मंडल का 9.4, तो ये जो है नवा सूक्त, ये जो है मतलब बड़ा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद जो सातवां मंडल आया है ऋग्वेद का, उसको वशिष्ठ मंडल कहते हैं। वो वशिष्ठ ऋषि के नाम पे है। तो ये जो जो वशिष्ठ ऋषि थे, इनकी पत्नी का नाम था अरुंधति। और जो भागीरथ जो थे, जो कि गंगा नदी को इस धरती पर लाए थे, वो वशिष्ठ ऋषि की मदद से ही लाए थे। और वशिष्ठ ऋषि के जो यज्ञ थे, उन्होंने राजा दशरथ की मदद करी थी और उनको जो है भगवान राम जैसे संतान उनको मिली। वो वशिष्ठ ऋषि जो थे भगवान राम के गुरु थे। वशिष्ठ ऋषि जो थे, इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी जिसको योग वशिष्ठ कहते हैं। इसमें यह है, ये कलेक्शन है उनकी, जो जो भी जो भी कुछ उन्होंने भगवान राम को सिखाया था, बताया था, उसका एक कलेक्शन है। ये वशिष्ठ ऋषि जो है, ये वेद व्यास और शुकदेव इनके पूर्वज थे। इनका जो वशिष्ठ ऋषि का जो डिवोशन है गाय के प्रति, वो बड़ा प्रसिद्ध है। इन्होंने जो है वशिष्ठ ऋषि ने इंद्र, अग्नि और अश्विनी कुमार की इनकी साधनाएं करी थी। इंद्र देवता ने इनको कई बार जो है मतलब राक्षसों से बचाया था। इसके बाद जो आठवां मंडल आता है, उसको आठवां मंडल जो ऋग्वेद का है, इसको कण्व मंडल भी कहते हैं, कण्व ऋषि के नाम पे है ये। इसमें 103 सूक्त हैं। और ऋग्वेद का जो नवा मंडल है उसका नाम पवमान मंडल है और इसके जो ऋषि हैं अंगीरा ऋषि हैं। इसमें 114 सूक्त हैं। जो पवमान सूक्त है ये सोम देवता के बारे में है, बड़ा इम्पोर्टेंट मंडल है ये। इसके अलावा एक ऋषि और वर्णन मैं करूँगा यहाँ पे, अगस्त ऋषि का। ये वैसे ऋषि चारों वेदों में है, ऐसे कई ऋषि ऐसे हैं जो कि चारों वेदों में हैं, लेकिन इनका वर्णन मैं ऋग्वेद ऋषियों में इम्पोर्टेंट तरीके से करूँगा। और ये इनकी जो इनकी जो पत्नी थी लोपामुद्रा, वो भी एक ऋषिका थी, ऋषि के लेवल पे थी वो, और खुद वो श्री विद्या की उपासका भी थी और उसकी मतलब आचार्य भी समझ लीजिए। भगवान राम भी जो है वो भी अगस्त ऋषि के आश्रम में आए थे। तो ये जो जानकारी मैंने आपको दी, जिसमें ऋग्वेद के ऋषियों के बारे में आपको बताया, आशा करता हूँ कि आपको सब जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।